हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Arvindstudycentre. मैं आपका साथी Arvindkumar. कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और ctet notification को लेकर चिंतित होंगे। तो आज हम आपको बता देते हैं कि आपका सीटेट का जो आवेदन प्रक्रिया है कब से शुरू है, और बहुत सारे ऐसे अफवाहें फैलाई जा रही थी कि आपका आवेदन प्रक्रिया आज से शुरू है कि या कल से शुरू है। तो सीटेट के तरफ से क्या नोटिफिकेशन आया है उस पर हम आपसे बारीकी से चर्चा कर लेते हैं। क्या है तो यहाँ आप देख रहे हैं कि अप्रैल 25 अप्रैल से शुरू होगी आवेदन प्रक्रिया। तो आपके लिए ये एक बेहतर सुनहरा मौका और अवसर भी है, क्योंकि आपको बहुत जल्द यानी साल में दो बार सीटेट होगा, तो बहुत जल्द यानी 25 अप्रैल को आपको मिलने वाला है। तो हम आपको बता देते हैं कि यहाँ केंद्रीय पात्रता परीक्षा CTET 2023 को लेकर अभ्यर्थियों में काफ़ी समय से आवेदन प्रक्रिया का इंतज़ार कर रहे हैं। हालांकि अब इनका इंतज़ार ख़त्म हो गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षक बोर्ड सीबीएसई द्वारा केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा सीटेट के लिए आवेदन प्रक्रिया 25 अप्रैल से शुरू होने की खबर चर्चाओं में है। परंतु आपको बता दें कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा ctet 2023 के लिए आवेदन प्रक्रिया को लेकर इस प्रकार की अभी कोई जानकारी साझा नहीं की गई है, जिससे यह स्पष्ट है कि कह पाना मुश्किल हुआ कि आवेदन प्रक्रिया 25 अप्रैल से शुरू हो जाएगी। और सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रहा था कि आपका आवेदन प्रक्रिया 25 अप्रैल से है। तो केंद्रीय पात्रता परीक्षा सीटेट के लिए आवेदन प्रक्रिया 25 अप्रैल से शुरू होने की खबर सोशल मीडिया पर लगातार तेज़ी से वायरल हो रहा है, परंतु यह स्थिति स्पष्ट नहीं है कि ये। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षक बोर्ड द्वारा केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा CTET 2023 के लिए आवेदन प्रक्रिया अगर 25 अप्रैल से शुरू नहीं की जाती है तो इसके लिए आवेदन प्रक्रिया मई के पहले सप्ताह में शुरू की जाएगी। फिलहाल आवेदन प्रक्रिया शुरू होने, होने को लेकर कोई माध्यमिक शिक्षक बोर्ड की तरफ से कोई टिप्पणी अभी तक नहीं आया है। तो आप 25 अप्रैल से आपका आवेदन प्रक्रिया शुरू नहीं होगा। बहुत तेज़ी से खबर वायरल हो रहा था, तो हम सोचे क्यों नहीं अपने ऑडियंस के साथ शेयर कर दें, ताकि जो लोग कवायद लगाए बैठे हैं कि सीटेट का 25 अप्रैल से शुरू होगा, तो बहुत सारे ऐसे comment भी आ रहे थे। तो सभी लोगों को हम बता देते हैं कि आपका ऐसा कोई सीटेट के तरफ से नोटिफिकेशन नहीं आया और आपका 25 अप्रैल से शुरू नहीं होगा आवेदन प्रक्रिया, यानी मई के पहले सप्ताह में जारी हो सकता है। फिलहाल इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट खबर के साथ। धन्यवाद।